एक ओनर जिसको पैसो के बहुत प्रॉल्म थी जिस जगा पर वो काम करते थे उस ओनर के डेट के बाद अचानक से उन्हें सारी प्रॉपर्टी मिल जाती है इस प्रॉपर्टी के साथ बहुत सारे सिक्रेस निकले क्या एक दूसरे पर भी ट्रस कर सकते हैं या आज के हमारी 2020 की मुवी डेंचरस लाइस इसमें हम देखेंगे इसमें अलग-अलग टर्स आथे और लास्ट के पेवेक भी बहुत अच्छा है तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रू देखेगा अब बिना किस देरी के इसमेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नामे केटी इसे एक डाइनर में काम करता हो देख सकते हैं उसका हजबन आडम में उसके शिफ्ट खतम होने का वेट कर रहा था अच्छली बहुत ही यंग एज में इन्होंने शादी कर ली एडम स्कूल में है और उसे केटी सपोर्ट करती है ये दोनों बहुत ही होफफूल थे कि एडम को अच्छे से जॉब लगीगी तो इंकी सिजुएशन चेंज हो जाएगी अजनासे एक आदमी गन लेकर डाइनर रूटने लगता है जब उस आदमी का ध्यान नहीं था तो आडम ने उस पर हमला कर दिया वहाँ के लोग को उसने बचा लिया अब इस इंसिडन को चार मन गुजर चुके है केटी का अब एक न्यू जॉब है वो एक रीच ओल्ड मैन की केर रखती है इस ओल्ड मैन का नाम था लेनर लेनर अपने गार्डन को देखकर कहे रहा था कि जब मैं चोटा था तो यहाँ पर बहुत ही ब्यूटिफुल गार्डन थी केटी कहती है गार्डन को बनाने के लिए तुम किसी को हायर कर सकते हो लेनर ने कहा कि मैंने एक आदमी को किया था पर एक दिन अजनक से वो गायब हो गया उसके बाद वो किसी को भी नहीं मिला इसके बारे में मुवी में हमें आगे पता चलेगा इसके बाद जब केटी घर पर आती है पर Adam ने माना नहीं वो गहती है तुम कभी भी कोई भी बात सुनते नहीं हो उस दिन डायनर में उस आदमे पर हमला करने की कोई भी जरूत नहीं थी उसके पास गन थी तुम मर सकते थे केटी अपसेट होकर लेनर्ट के घर के बाहर ज़रा सोच रही थी तो लिनर्ट को लगा कि घर में कोई है वो directly गण लेकर बाहर आता है केटी उसे पूछती है कि तुम गण क्यों लेकर आज उसने का कि हमेशा मुझे घर में किसी ना किसी की तो आवाज आती है केटी ने का कि घर में कोई भी नहीं है आज रात उसके Adam के साथ जो fight हुई थी इसके बारे में वो बात करते है Leonard ने कहा कि मुझे तुम्हें पैसो की help करने दो Katie उसे मना करते है, कहती है Adam को job की जरूरत है फिर अगले दिन से garden को manage करने के लिए Adam को यहाँ पर job मिल जाता है एक दिन इनके घर पर एक real estate agent आया जिसका नाम था मीकी मीकी केटी से कहता है मेरे client को एक घर बहुत ही पसना है तुम्हें जितना amount चाहिए उतना वो pay कर सकता है केटी उसे कहती है, यहाँ के honor यह house नहीं sale करना चाहते है पर मीकी बहुत ही consistent था केटी को बहुत ही अजीब लगा एडम भी wonder करता है कि इस house की कीमत क्या होगी एडम फिर से इन दोनों की relationship को सुधारने का try कर रहा था और केटी को भी try पसना है केटी को जिस agency की तुरू job मिला था उसका honor यह Leonard को मिलने के लिए आता है उसे पूछ रहा था कि केटी किस तरीके से उसका खैल रखती है और लोगों का खैल रखते हुए उनका कोई फायदा ना उठा है इसलिए हमेशा वो inspect करते रहते है आज Leonard ने केटी को pay कर दिया जब बाद में इस check को देखती है तो यह 7,000 डॉलर्स का था यह बहुत जादा वैसे थे यह दोनों figure out नहीं कर बात है कि ऐसा कैसे हुआ फिर केटी को याद आता है कि उसने Leonard से उनकी financial situation के बारे में बात की थी वो गहती हमें फिर से वापस जाना पड़ेगा हमें पैसे नहीं ले सकते है पर आज बहुत ही लेट हो चुका था अगर उनने बिल्स वेकरा पे नहीं किये तो उनकी बीजली कट जाएगी तो Adam कहता है आज हम इस चेक को deposit कर देते बाकी पैसे वापस कर देंगे अगली दिन केटी Leonard के हाँ जब काम पर आई तो उसकी date हो चुकी थी यह natural date थी केटी को बहुत बुरा लगता है Adam उसके पास आया तो Leonard के हाथ में एक चावी थी वो वंडर करता है कि यह चावी किस की है उसने एक बॉक्स कुल कर देखा जिसमें Leonard की बहुत सारी चीज़े थी इसमें Leonard की गल्फरेंट के फोटो देखता है वो जब यंग थी तभी उसका accident हो गया था इसलिए Leonard ने कभी भी शादी नहीं की इसी बॉक्स के नीचे उन्हें बहुत सारे पैसे मिले अब यह दोनों discuss करते कि इसका करना क्या पड़ेगा Adam कहता है कि अगर हमने इस पैसों के बारे में किसी को भी बता दिया तो पैसे कही ना कही पुलिस के लॉकर में पड़ेंगे हमें इन पैसों की बहुत जरूरत है केटी भी इसके लिए एगरी करती है इसके बाद पुलिस इन्वेस्टिकेशन हुए डिरिक्टों से कुछ क्वेस्चन पुश कर यहां से चली जाती है एडम और केटी ने डिसाइड किया था कि जब तक पुलिस इन्वेस्टिकेशन खतम नहीं हो जाती है तब तक सारा रोटीन वो सेम रखेंगे आज केटी फिर से अपनी एजनसी में न्यूज जॉब देखने के लिए जाती है वहाँ के मैनेजर ने उसे कहा कि जब तक पुलिस इन्वेस्टिकेशन खतम नहीं हो जाती है तब तक हम तुमें कोई भी नूज जॉब नहीं दे सकते इसे के बैरलल में एडम ने भी बहुत ही अच्छी कमपनी में इंट्रिव्यू दिया था पर वो भी रिचेक्ट हो जाता है वो फिर लेनर्ड के घर में पैसे देखने के लिए है पर नीचे से उसे कुछ आवाज आता है ये वो देखने के लिए गया पर पीछे से उस पर किसी ने हमला कर दिया जब उसे होश आया तो केटी को अपने पास बुलाता है केटी सोच रही थी कि अडम पर किसी ने हमला क्यों किया अडम क्याता है क्यूंकि हमें जो पैसे मिले वो 100,000 डॉलर से उसने काउन किये थे अडम को लगता है कि पहले घर में किसी ने काम किया होगा उसे इस पैसो के बार में पता होगा लेनर ने पहले कहा था कि उसने गार्डनर को हायर किया था शायद ही वो हो सकता है अब यह पैसे यहां रखना सेफ नहीं तो एक लॉकर रेंड करकर वहाँ रख कराते है जब यह दोनों यहां से जा रहे थे तो मीकी जो एक real estate agent है भी या नहीं यह उन दोनों पर नज़र रख रहा था यह दोनों आज बहुत ही खुश थे तो घर आकर intimate हो जाते last formalities complete करने के लिए डिरेक्टिव ने केटी को police station बुलाया डिरेक्टिव कहती है कि लेनर की body का क्या किया जाया केटी कहती है कि वो चाहता था कि उसकी ashes ही उसके garden में spread हो जाया लेनर का इस दुनिया में कोई भी नहीं तो इसके wish केटी complete करेगी इसके लिए बहुत सारे पैसे लगेंगे फिर भी यह pay करने के लिए केटी ready थी यह बात डिटेक्ट्टू को ज़रा अजीब लगी जब केटी और एडम मेमोरियल पर थे तो लेनर की लॉयर वहाँ पर आती है उसने उनसे कहा कि सारी property लेनर ने केटी को दे दिये एक दिन अचानक से secretly उसने उसे बुलाय हुआ था इस बात पर केटी बिलिव नहीं कर पाए वो दोनों बहुत ही खुश थे जाते जाते केटी और लॉयर जब अकिली थी तो लॉयर उसे गहती है तुम्हें अब सावधान रहना पड़ेगा अगर पुलिस investigation में कुछ गरबर हुई तो तुम्हारे हाथ से सारी चीज़े जा सकती है सारी property तुम्हें मिली इस बात से Adam को भी problem हो सकता है तुम्हें जरा सावधान रहना पड़ेगा Adam और केटी अपने future को लेकर बहुत कुछ थे अलग-अलग plannings बनाते है अगले हे दिन यह लेनोयर के घर में moving हो गए थे Adam को police station से call आया और उसे मिलने के लिए भुलाया गया था जब वहाँ पर पहुचा तो उसे पता चलता है कि उसे किसी ने भी call नहीं किया था यह बात डिरेक्टिव ने notice की उसे लगता है कि Adam कुछ ना कुछ तो suspicious है आज केटी से मिलने के लिए फिर से मिकी घर पर आया था वो कहता है कि मुझे लिनेट के बारे में पता चला अब यह property किसी ना किसी को तो sell करनी ही पड़े की केटी कहती कि सारी property मुझे मिली है और मैं sell नहीं करने वाली मिकी इस बात पर believe नहीं करता वो गहता है इस तरीके की will कोई भी बना सकता है मेरी तुम पर नजर रहेगी केटी ने का कि अब next बार तुम मेरे lawyer से बात करोगे रात में केटी disturbed थी आडम को इस सारी चीजों के बारे में बता दिया आडम कहता है हमें मिकी को ignore करना चाहिए जितनी कम चीज़े हमारी और police investigation में उतना ही अच्छा होगा केटी ने बातरों में आडम के एक watch notice की जो बहुत ये expensive थी आडम पहले भी बोल रहा था क्यों फिर से आप गरीब नहीं रहना चाहता केटी ने उससे कहा था कि इस तरीके कि कोई भी चीज़ें उन्हें नहीं करनी है सब कुछ नॉर्मल दिखना चाहिए पर एडम ये बात मान नहीं रहा अगले दिन investigation करते हुए डिटेक्टू केटी के पास आए तो उसे पता चलता है कि केटी को एक घर मिल चुका है डिटेक्टू को फिर से इन दोनों पर शक कया उसने investigation कि लेनर्ड ने केटी को 7,000 डॉलर्स का चेक दिया था इसके बारे में उसे पता चला वो उन पर और भी ज़ादा शक करने लगती है आज कल सारी चीजों को लेकर केटी ज़रा डर रही थी वो लेनर्ड के ओफिस में डूनती है कि उसने इतने सारे पैसे रखे क्यों थे एडम कहता है कि आप फरक क्या वरता है इस बात को तुम जाने भी दो डिरिक्टी उने केटी के एजनसी के मैनेजर से बात की मैनेजर बहुत ही गुसा हो जाता है उसे लगता है कि शायद केटी लेनर्ड का फाइदा उठा रही थी आज केटी जब घर को चेक करे ही थी तो उसे एक एटिक मिला इसमें एक सिगरेट डोर था जिसके अंदर जाने पर उसे एक जगा पर डेट बॉड़ी मिलती है वो बहुत ज़ादा डर गई वो डिस्टबो को रो रही थी आज़म उसे सहारा देता है केटी कहती कि उस आदमी को किस ने मारा और क्यो आडम केटी को बहुत सारे डायमन्स दिखाता है कहता है इस वज़े से आडम ने पहले उस डेट बॉड़ी को डिस्कवर किया था और डेट बॉडी के पास ये डायमन्स पड़े हुए थे केटी को लगता है कि जो गाड़नर यहाँ पर काम करता था शायद ये वही है इट आइवन देखी रहे थे तब ये अचनल से केटी के एजनसी का मैनेजर वहाबर पहुच जाता है वो बहुत ही गुसा था पर केटी उसे घर में भी अंदर नहीं आने देती केटी आडम से कह रही थी कि हमें इस डेट बॉड़ी के बारे में पुलीस को बता देना चाहिए आडम कहता है कि इस इन्वेस्टेशन में और भी कोई प्रॉलम है तो हम सब को चीजे लूज कर सकते है वो इस बॉड़ी को ठिकाने लगा देता है रात में सो रहे थे तभी घर में इन्हें किसी की आवाज आई एडम ने केटी को बिना बता एक गन भी बाय कर ली थी एक गन लेकर वो बहार निकलता है पर स्टेश पर एजनसी का मैनेजर था ये गन देखकर डर गया और वो नीचे गिर जाता है उसकी इंस्टेंडली डेट हो गई थी इसकी इन्वेस्टेशन करने के लिए पुलीस को बुला जाता है डिरेक्टियों ने केटी से बात किये कह दिया है यहाँ पर बहुत ही अजीब अजीब चीज़े हो रही है और यहोना स्टार्ट हुआ जब यहाँ पर एडम काम करने लग गया उसे पहले सब कुछ नॉर्मल था मुझे बता है कि तुम इस सब में इन्वाल नहीं हो पर तुम्हें एडम पर नज़र रगनी चाहिए अगली दिन केटी फिर लॉयर के पास गे वो सारी चीज़े उसे बता देती है लॉयर ने कहा कि अगर पुलिस को लगता है कि अडम ने इस सब क्या होगा तो घर की तलाश हिलेंगे तुम्हें सारी चीज़े बहुत ही सेफ रगनी पड़ेगी केटी वे लॉयर के साथ जहाँ पर लॉकर रखा हुआ था वहाँ पर जाकर चेक कर दिया तो लॉकर में कोई भी पैसे नहीं लॉयर कहा थी कि अडम तुम्हें धोका दे रहा है वो जल्दी से हासे भाग जाएगा केटी घर पर आई तो अडम सारे पैसे लेकर पैकिंग कर रहा था अडम उसे गयता है कि मुझे कई दिनों से लग रहा था कि मेरा कोई पीछा कर रहा है मैंने उस रियल इस्टेट एजन के बारे में और भी जान कर निकाली उसने एक्चुल में एक रॉबरी की थी ये रॉबरी उसे डायमंड्स की थी इस रॉबरी में उसका पार्टनर वो गार्डनर था पर उसे पुलिस ने शौट किया था उसे छुपने के लिए लेनर्ड के घर में बहुत ही अच्छी जगा थी तो यही आकर वो छुप कया मिकी बहुत ही डेंजरेस है वो इन्हें भी मार सकता है तो इस दोनों मिलकर यहां से भाग रहे थे अचानल से मिकी इनके घर में घुशा है उसने केटी पर गन लगा दी वो बुशता है कि डायमंड्स का है एडम ने भी अपनी गन निकाल ली कहता है कि उसे जाने दो मिकी एडम को शूट कर देता है एडम बहुत ज़ादा इंजोर रोड़ चुका था मिकी उसे देखने के लिए क्या पर एडम भी उसे शूट कर देता है केटी उसके पास आई एडम की हालत बहुत ही खराब थी वो बहुत दुरोती है उसके पास ही एडम की डेथ हो गई उसे बहुत बुरा लगता है कि उसने एडम पर शक किया था केटी को ढूंद देवे लॉयर उसके पास आई जो भी हुआ यह सब बात है केटी लॉयर को बताती है लॉयर कहती है कि मीकी बहुत इस्टूपीड था उसे छोटा सा काम भी करना नहीं आया वो बातों बातों में डायमन्स की वर्थ बता देती है जो थ्री मिलियन डॉलर्स थी केटी को इस बात पर शक आया तो लॉयर ने भी सब कुछ बाते बता दी उसने का कि मैं मीकी को दिप्रेजेंट कर रही थी वो अपनी सिचुएशन से तंग आ गई थी तो इसी वज़े से मीकी को रॉबरी में उसने हेल्प की थी और वो केटी पर गन लगा थी कहती कि डायमन्स का आया वो उसे मार नहीं वाली थी तब ही डिरेक्टी वहाँ पर पहुश कर लॉयर को मार देती है केटी ने ओल्री डिरेक्टी को कॉल लगा दिया था और इसके बाद चार मंस गुजर चुके है हम देखते हैं कि केटी प्रेगनन्ट थी उसके बास डिरेक्टी वाई डिरेक्टी उसे बेवी के लिए कॉंग्रेचुलेट करती है केटी ने का कि अब भी मुझे डायमंड्स के बारे में कुछ भी पता नहीं आडम नहीं उन्हें सेफ रखे थे इसके बाद डिरेक्टी यहाँ से चलेगी हम केटी को लेनर्ट की गार्डन को मेंटेन करता देखते है यहाँ पेड के नीचे कुछ पानी की रहा और यही पर हम डायमंड को देख सकते है यह डायमंड अब केटी को मिल चुके थे पुलीस के ऐस भी खतम हो चुकी अब उसे कोई भी प्रॉलम नहीं आएगा इससे के साथ इस मूवी का एंड हो जाता है अगर आपको वीडियो अच लगा तो प्लीस से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता हुँ तो प्लीस इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल निटोवेशन आइकों दानों मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और एक ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया